गुम है किसी के प्यार मेशु की नेगेटिव लीड और लीड एक्टर नील भट और एश्वेरे शर्मा का फूटा गुसा प्रेगनेंसी को लेकर फैंस और मीडिया पर भढ़के ये दो बड़े एक्टर तो फिर चलिया आपको बताते हैं कि क्या है वो बड़ी वज़े जिसके चलते विराट ही नहीं पाखी भी भढ़क उठी है मीडिया पर और अपने फैंस पर क्यूँ आखी रोमेंटिक डेट पर उठाए गए सवाल प्रेगनेंसी बेबी प्लैनिंग को लेकर क्या है बड़ी कॉंट्रोवर्सी तो इस वीडियो को कीजिए मैकसिमम लाइक और चानल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए देख तमाशाट टीवी का दर असल आपको बता दे ऐश्वरे शर्मा और नील भ प्लैनिंग कर रहे हैं और बच्चों की प्लैनिंग कर रहे हैं जिसके बाद से ही ये सूर्ख्या मीडिया में चलने लगी और सोशल मीडिया पे ट्रेंड होने लगा कि नील भट और एश्वरे शर्मा बेबी प्लैनिंग करने जा रहे हैं जिसके बाद अब एश्वरे शर् और खत्रों को खिलाडी से फेमस हुई एश्वरेश शर्मा ने बेबी प्लैनिंग पर जम कर मीडिया को लतार लगाई है और ये कहा है कि क्या हम बेबी प्लैनिंग करेंगे तो मीडिया को बताना जरूरी है क्या हम अपने फैंस को बताएंगे ये हमारी परसनल लाइफ है पर प्रोफिशनल लाइफ और प्रोफिशनल लाइफ अलग होती है हाला कि एश्वरे शर्मा का ये रवया पहली बार नहीं देखा गया है आईशा सिंग को लेकर भी इस तरह से ओट पटांग हरकत करती आई है एश्वरे शर्मा और अब बेबी प्लैनिंग पर पूछे जाने सव और सिर्फ बेबी प्लैनिंग होता है इस तरीके से जम कर बरसी है एश्वरे शर्मा और एश्वरे शर्मा की इस जवाब के बाद से ही एक रियक्शन आ रहा है फैन्स को और फैन्स इन दोनों ही एक्टर्स को जम कर ट्रूल कर रहे हैं आप बताना कमेंट बॉक्स में इस कॉंटर्वर्सी पे आपका क्या है उपीनियन और इसी तरीके की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब